Hello friends, तो कैसे हैं आप सब लोग। I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे और आप सभी की आगामी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, इस सीरीज में मैं आप सभी के साथ जीके के रिगार्डिंग क्वेश्चन शेयर कर रही हूं। आप लोग अपनी तैयारी के साथ साथ इन क्वेश्चन को भी ज़रूर सॉल्व कर लें ताकि जो आपकी तैयारी है वो और ज़्यादा बेहतरीन हो सके। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं हम आज की सीरीज को। पहला क्वेश्चन है, वेदों के गद्य प्रकरण क्या कहलाते हैं? तो देखिए, इनको बोला जाता है ब्राह्मण। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन है, अशोक के कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया है? देखिए, नहीं किया गया है आपसे पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है शाहबाजगढ़ी में जो अशोक का शिलालेख है इसमें खरोष्टी लिपि का प्रयोग किया गया है। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखें, आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, खरोष्टी लिपि इसमें प्रयोग की गई है। और अगर आपसे भाषा पूछी जाए तो अरमाइक भाषा का प्रयोग किया गया है। ठीक है, अरमाइक क्या है? भाषा है। तो ये दोनों पॉइंट आप लोग याद रखें। थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? कालीबंगन, ये सिंधु घाटी से न होकर इसका संबंध है मगध साम्राज्य से, क्योंकि ये क्या था, मगध साम्राज्य की राजधानी थी, जिसकी स्थापना किसने की थी? हर्यक वंश के शासक उदयन ने की थी। ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखें। तो यही इनमें से सबसे डिफरेंट है जो सिंधु घाटी से नहीं जुड़ा हुआ है। इसके अलावा कालीबंगन की अगर हम बात करें तो देखिए, कालीबंगन राजस्थान में स्थित है, रोपड़ है पंजाब में और लोथल गुजरात में स्थित है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर 4 है, देखिए, बुद्ध को परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? बोध गया, कुशीनगर, राजगृह, वैशाली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुशीनगर। ठीक है, कुशीनगर कहाँ है अगर आपसे कभी पूछा जाए तो याद रखना ये यूपी में स्थित है। ठीक है, और इसके अलावा बुद्ध के जीवन की कुछ प्रमुख घटनाएं जैसे अगर हम बात करें तो देखिए, इनका जो जन्म हुआ था वो लुम्बनी में हुआ था। ठीक है, और ज्ञान प्राप्ति इनको हुई थी बोध गया में। परिनिर्वाण की हम बात करें तो परिनिर्वाण मैंने आपको बता दिया कुशीनगर में हुआ था। और पहला उपदेश जो इनका धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाया वो इन्होंने दिया था सारनाथ में। ठीक है, तो बेसिक पॉइंट देखिए आप लोग जरूर नोट कर लें, क्योंकि हो सकता है कि इनके रिगार्डिंग आपसे आगे प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाएं। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, प्राचीन भारत के महान व्याकरणविद पतंजलि किसके समकालीन थे? तो राइट आंसर है पुष्यमित्र शुंग के। ठीक है, पुष्यमित्र शुंग के ये समकालीन थे और इनके ये प्रधान पुरोहित थे। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद कर लें। लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? देखिए, लौह रक्त की नीति आपसे पूछा जा रहा है, तो ये अपनाई थी गयासुद्दीन बलबन ने। ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 7 है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए, सुमेलित नहीं है पूछा जा रहा है। बाबरनामा बाबर, ये राइट है। सेकंड है शाहजहां नामा मोहम्मद ताहिर, ये भी राइट है। हुमायूं नामा हुमायूं, देखिए हुमायूं ने नहीं बल्कि ये लिखा था गुलबदन बेगम ने। तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर ने, ये राइट है। ठीक है, तो इसमें सुमेलित नहीं है वो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंगर की परंपरा किसने आरंभ की?
देखिए आप सब लोग जानते ही होंगे सिख समुदाय में लंगर की परंपरा चलती है और इसको प्रारंभ किया था गुरु अंगद ने। गुरु अंगद जो थे इनका वैसे वास्तविक नाम लहना था, आपको ये भी याद रखना है क्या। और गुरु अंगद जो थे सिख धर्म के दूसरे गुरु भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना था? देखिए इसके रिगार्डिंग भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो महात्मा गांधी ने अपना गुरु माना था गोपाल कृष्ण गोखले को। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए देशबंधु किसे कहा जाता है? देशबंधु कहा जाता है चितरंजन दास को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नांकित में से स्वतंत्र समाचार पत्र पत्रिका के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर है मोतीलाल नेहरू। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। देखिए 1919 में स्वतंत्र नामक समाचार पत्रिका इन्होंने प्रकाशन आरंभ किया था। सबसे पहले अगर ये कहाँ से प्रकाशित हुआ पूछा जाए तो याद रखिएगा इलाहाबाद से हुआ था इसका प्रकाशन। क्वेश्चन नंबर 12 है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एमरेल्ड द्वीप समूह के नाम से जाना जाता है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को जाना जाता है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से गुजरती है? देखिए गुजरती है पूछा जा रहा है, गुजरात, झारखंड, असम, मिजोरम। तो देखिए कर्क रेखा जो है भारत के कुल 8 राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें से नंबर 1 पर आता है गुजरात और दूसरा झारखंड भी इसमें आता है, मिजोरम भी आता है, इसके अलावा राजस्थान, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, ये सारे राज्य इसके अंतर्गत आते हैं। लेकिन जो असम है, असम से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखें। तो राइट आंसर हो जाएगा 1, 2 और 4। तो इसमें ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती? देखिए जो इंटरनेशनल बॉर्डर है भारत का कौन से देश के साथ नहीं लगता है पूछा जा रहा है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका के साथ। ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया, देखिए भारतीय मानक मेरिडियन 5 राज्यों के मध्य गुजरता है, इनमें से कौन सा राज्य 5 में से नहीं है? तो देखिए 5 राज्य पहले कौन कौन से आपको पता होना चाहिए, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, चौथा उड़ीसा है और पांचवा है आंध्र प्रदेश। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बिहार। ठीक है, बिहार से होकर नहीं गुजरता, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 16 है, भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? देखिए पड़ोसी राज्यों की पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 17 आपको दिया गया है, भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है? इंदिरा कॉल, गुहार मोती, किबिथू या फिर इंदिरा पॉइंट। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इंदिरा पॉइंट। ठीक है, ये सबसे ज्यादा दक्षिणी छोर है। और देखिए अगर अन्य बिंदुओं की हम बात करें तो आप सब लोग जानते ही हैं, जैसे डायरेक्शन पूरब है, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। ठीक है, तो दक्षिणतम बिंदु तो हो गया इंदिरा पॉइंट। और उत्तरी छोर पर अगर आपसे पूछा जाए तो यहाँ पे इंदिरा कॉल जो जम्मू कश्मीर में स्थित है। और भारत का जो पूर्वी क्षेत्र है वहां पे क्या है, किबिथू है। ठीक है, किबिथू, यहाँ पे जो ऑप्शन सी आपको दिया गया है ये पूरब में स्थित है, अरुणाचल प्रदेश में। भारत के पश्चिमी छोर पर अगर हम बात करें तो यहाँ है गुहार मोती, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा।
ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 18 आपको दिया गया है, देखिए डैश दर्रा तिब्बत के साथ सिक्किम राज्य को जोड़ने वाली भारत चीन सीमा पर है। तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा नाथुला दर्रा। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा देखिए रोहतांग दर्रे की अगर हम बात करें तो भारत और हिमाचल के बीच है, और खारदुंगला दर्रा की अगर हम बात करें तो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में ये स्थित है। इसके अलावा देखिए बनिहाल दर्रा जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है, जो जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर 19 है, किस शहर को स्टील सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी जमशेदपुर को। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डैश झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, यह भारत की सबसे बड़ी झील भी है। देखिए सबसे बड़ी पूछा जाएगा आपको वो भी याद रखना है, और सबसे बड़ी खारे पानी की झील पूछा जाएगा तो वो भी आपको याद रखना है, चिल्का है। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। और देखिए वुलर झील की हम बात करें तो ये जम्मू कश्मीर में स्थित है और भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की ये झील है। और डिडवाना की हम बात करें तो ये राजस्थान के नागौर जिले में स्थित है, जो खारे पानी की झील है। और देखिए डल झील की अगर हम बात करें तो ये भी जम्मू कश्मीर में ही स्थित है। क्वेश्चन नंबर 21 आपको दिया गया है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम 1935 में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी MN Roy ने। क्वेश्चन नंबर 22 है, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? देखिए राज्यों का पुनर्गठन आपसे पूछा जा रहा है भाषा के आधार पर, तो 1956 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए संविधान ने किसे विशेष उत्तरदायित्व सौंपा? तो राइट आंसर है उच्चतम न्यायालय को। क्वेश्चन नंबर 24 आपको दिया गया, देखिए राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 12। 12 सदस्यों को राष्ट्रपति नामित करते हैं राज्यसभा के लिए, जो अलग अलग फील्ड से रिलेटेड होते हैं, जैसे कला, साहित्य, विज्ञान। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, भारत के संविधान की डैश अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान है। तो देखिए किस अनुसूची में प्रावधान है आपसे पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी छठी अनुसूची में। तो फ्रेंड्स ये तो थे आज के सामान्य ज्ञान के रिगार्डिंग 25 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो आप सभी के साथ मैंने इस वीडियो के माध्यम से शेयर किए। I hope कि आप सभी के लिए सीरीज हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आया हो, नॉलेजेबल लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और इसी तरीके के प्रैक्टिस सेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.